तो अब भी मैं हूँ अपने रोड में यहां पे ना गंबरफुल से उपर जो यह शिमला वाला रोड गया अपना वाया ममलीग होके यह गया जो है अपना छोटी विलैत कुनिहार के लिए जो सोलन से मेन आया और दूसरा गया उपर शिमला के लिए अब कि मैं आपको रोड के हाल दिखाता हूँ यहां पर बारिश कम हुई है यहां पर बारिश बहुत ज़्यादा कम है अगर यहां पर बारिश होते तो बहुत ज़्यादा ख्राब हालत होती यहां की क्योंकि यहां पर जो है लैंड स्लाइड वगरा काफी ज़्यादा आ रहे हैं यहां पर यह चीज़ आप देख सकते हो इदर सामने आपको दिखाई देगी उदर दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को कि लास्ट टाइम यहां पर काफी बड़ा लैंड स्लाइड आया था आप लोग देख सकते हो कि दिर उपर तो भाई आज कल जो है ना बरसात का मौसम बरसात जो है शुरू हो चुकी है और अलब काफी द्यान से रोड पे जो अगर चलना होना भाई तो काफी ज़्यादा हमें जो है ध्यान देना पड़ता है रोड पे चलने के लिए क्या पता लगे कब हमारी मौत हमें बुला लें तो इसलिए भाई उपर नीचे देखके अराम से चलो आज कल जो है थोड़ा रिस्की हो जाता है बाइक पे चलना यूँकि एक तो बारिश वगएरा काफी ज़्याद जैना भाई उनमें काफी ज़्यादा दिक्कता थी पहाडी मतलो पहाडी तो क्या बाकि जो अपने प्लेन एरिया जैना भाई नीचे उनमें भी दिक्कत कमनी है उनमें पानी खड़ा होता है रोड में पानी भर जाता है पूरा का पूरा तलाब बन जाता है उधर तो आजक तो यह नहीं जाए दोटने के लिए नियुक्तबर तोड़ने के लिए लिए इतनी ज्यादा घ्रास पानी भरा साहिए तुमाटर के बीच में अन्दार के पौधे होते हैं और यह रहा यहां पर जूह 1 km यहां पर गंबर पुल से देफथल अध्या मंदिर है यहां पर He कि काफी जधा वह ओ गया यह मंदीर यहां बिल्कुल नदी के किनारें पर यहां पर एक क्या मंदिर कि पर कि ऋपिल पर ब्алы महा देव क है नदी में पानी अभी भी जो है न साफ नहीं है, क्योंकि यह आती है नदी जो अपनी एक तो आती है सोलन साइड की, उपर जो हमारे गौँ के नीचे है यह इनका मिलाप होता है, दो नदिया मिलती है, यह जो है टारा देवी साइड की का पानी आता है इदर के लिए और दूस साइड का जो यह अपना कंडा घाट से क्रोल की पहाड़ी आई नीचे यह वाला पानी इस साइड को आता है और यह देखो इदर रोड के हाल कि यह रोड ऐसे होते हैं इतने फिसलन होती है इसमें कि क्या पता है और बाइक में तो है ना पिछे से इतना ज़्यादा इसमें मटगार बगार नहीं होता लगा हुआ में जदा मुलव दिक्कत होती है कि पिछले वाले की तो भाई बुरी हालत हो जाती है इसमें बहुम लोगों को आप लोगों को बता दो कि आई टी आई भी कंप्लीट होने व और ओ कि थोड़े हम जो है बाहर निकल सके लब बाहर निकल के थोड़ा ज्यादा बेनिफिट होगा वाकि आप लोग बता सकते हो भाई क्या करें तो समझने आ रहा है दिमाग का दहीं हो गया है सोच तोच के यह करेंगे और यह करेंगे क्योंकि टाइम भी कम रहे गया है अब हम लोगों के पास इतना जादा टाइम नहीं है और क्या पता भी पेंडेमिक फिर से लग जाए भी क्योंकि केसी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं अब तो हिम अचल में बहुत ज़्यादा कैसा आ रहे हैं बाकि आप लोग यह बता सकते हो कि मिरर कैसे लग रहे हैं कि आप लोग कोई कमेंट करके कोई बताता नहीं है कि ये कैसे लग रहें मिरर एक दम से जो इस में लाइट जलती है आगे और दोन्ह साइट ज़ृए लाइट दी रखी इसमें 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 मेहनत कर रहती है और भाई एक ज़ए मेरा दिल तूटने वाले ना भाई एक दिन तो मुझे मनलब रात को ऐसा राया ना कि यार क्या हो गया है यह आप यह दे सकते हैं ना भाई दर्स नजदीक से दिखाऊंगा अगर मैं आप लोगो को तो भाई यह मिरर टूट गया है यह पता नहीं कैसे टूटा उपर वाला जाने बट मैंने जोए कवर डाल रखा था इसके उपर और जैसे ही मैं दो तिन दिन बाद गया तो कवर हटाने बाद फिर भी मुझे पता नहीं लगा कि यह टूट गया है अब बाई स्टार्ट करने गया फिर बाद में फिर बाद में जाके मुझे पता लगा जब मिरर ऐसे ऐसे लटका हुआ था ना भाई टूंडे की तरह तरह तो यह टूंडे का हाथ होता है ना बाई ऐसे तो ऐसे लटका हुआ था मैं का यार भाई कसम से इतना रोना रहा था तो भाई क्लोल होगी थे मेरे साथ रभी भाई को देखते देखते ना भाई ठुक गया था मतलब तो गंदाई सीन हो गया था यार मोड पे नेरिये में पहुंचके ना भाई शांती मिलती है तो अपने जानने वाले मिल रहे हैं सारे के सारे बंदे जो है ना इधर कोई गाड़ी में निकल रहा है कोई बाइक पे निकल रहा है और अश्चरे की बाद तो ये भाई कि अपने साथ के जो क्लासमेट थे ना सब की शादियों हुई है और हमारा तो कोई अभी विचार भी नहीं है कभी कभी ऐसी आतीरा भाई भगाने की पुस्त तगड़े वाली इतना मन करता है और सबसे ज़्यादा मन करता है जब बंदे होते हैं न सामने भाई उदर बारिश लगी हुई थी और यहां पर मौसम कितना चेंज है यहां पर कोई बारिश का नाम निशान नहीं है अभी थोड़ी हल्की हल्की अपनी बारिश का मौसम बन रहा है यहां पर मैं इस वार जोए एक हफ़ता चोड़ के आ रहा हूं तो ऐसा लगता है ना भाई कि मलब कितने दिनों बाद आ रहा हूं मैं जादा दिन एक तो घर से बाहर नहीं रहाता मैं पिछले जोए ना एक फ्रस्ड जाओ कर कि घर घरा आता हूं फिर मैंने सबसिदे को जाँंगा फिर सुबा फिर आना पड़ेगा तो मैं इस चक्क्र में नहीं बट जब मेरा काफी जादा कर जाता है ना फिर तो मैं आई जाता हूं झाना पड़ता है इतनी जा आजाती है मतलब अपने एरिया की لगार रहना हो अगर जौब के लिए तो पता नहीं किसे रहेंगे को इतना मतलब ऐसे बेचैनी से हो जाते हैं अगर कुछ दिन अगर बाहर रहना पड़े लोग फिर तो अती हो जाती है कि मतलब अब नहीं अब तो जाना ही अब नहीं होगा भाई मुझसे और आज कल तो हर्याली भी आप देख सकते हो पूरा हरा भरा पड़ा हुआ इदर पूरा का पूरा बिल्कुल ग्रीन जंगल जो है एक दम से हरे बरे इदर जिस साइड भी आप देख पाओगे बगी शाम के डायम सबसे ड्रावनी जगा ये वाली है इदर ये थोड़ी सी इदर से उधर तक क्यूंकि हमारे जो है कबिर्स्तान भी बगरा यहीं पर हमारे तो नहीं है गौंवालों के इदर हमारे तो दूसरी साइड को है बट ये कि मतलब सबसे ज़्यादा डर एक तो जानवरों का लगता है इदर और दूसरा फिर थोड़ा डर्व डर्तमद लव जो कुछ-कुछ डरते हैं तो कबिर्स्तान का लगता है वैसे आज तक कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है कि कबिर्स्तान की वज़ए से कुछ हुआ हूँ अगर बकिया कि जानवर काफी बार मिले एहर, जो भी जंगल का राजा वगारा ना, काफी बार मिला ये भाया वगारा को तो कि मेरी मुलाकाद तो बिल्कुल आमने सामने हुई थी एक बार और मैंने उसके मुह से शिकार चुड़ा लिया था, बक्री चराने की ऐसा मैं तो भाई मिलूँगा आप लोगों के साथ किसी नई वीडियो में तब तक के लिए आप लोगों को मैं अलवीदा कहना चाहूँगा और भाई आप लोगों से शिकायत एक है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते और फिर शेयर भी नहीं करते तोड़ा दिखाओ भाई जज़बा और वीडियो को लाइक करके जाना और कमेंट बॉक्स में जुरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो तो मिलेंगे भाई नेक्स टाइम तब तक के लिए टाड़ा बाई बाई सलाम आलेकम दाव जी सलाम अलेकम भाब जी जी सब्सक्राइब करना बड़ेगा जी सब्सक्राइब करना बड़ेगा जी सब्सक्राइब करने बाःकम विय कि जी सब्सक्राइब कर दी सब्सक्राइब